ना सदा सिन्नो सदा सित्त दा निम्ना सित्र जोनो व्यो मा परोयत किमा वरेवह कुह कस्य शरमन्नम भा किमा सित गहनम गवेरं स्रिष्टी से पहले सत नहीं था असत भी नहीं अंतरिक्ष भी नहीं आकाश भी नहीं था चिपा था क्या कहां किसने ढगा था उस पल को अगम अतल जल भी कहा था करी नहीं थाओव करता है करता है करता है उन्चे आकाश में रहता सता अध्यक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता या नहीं भी जानता है किसी को नहीं पता नहीं पता नहीं है पता नहीं है पता करता है सितंबर 1949 में दूसरा महायुद यॉरप में छिड़ गया सितंबर 14 को कांग्रिस कार्यकारी कमिटी की तरफ से एक बयान जारी किया गया जिसमें ये लवज भी थे अगर बरतानिया आजादी और जम्हूरियत की बिना पर ये जंग लड़ ही है तो उसे लाजमी तोर पर अपने कब्जे में जो मुलक हैं वहां सामराजवाद का खात्मा करना होगा एक आजाद लोक तंत्रिय हिंदुस्तान दूसरे आजाद मुलकों के साथ मिलकर खुशी से लड़ने को तयार रहेगा मगर हमारे ये अर्मान अधूरे ही रह गए क्योंकि अंग्रेजों ने साफ इंकार कर दिया समझवते की कोई उमीद न रही और नहीं हिंदुस्तानियों को हमले के खिलाफ अपनी सुरक्षा खुद करने का मौका दिया गया इसी बीच उस हमले की संभावनाएं बढ़ती ही जा रही थी रंगोन जपानियों के कबजे में था और भूके हिंदुस्तानी शरणार्चियों का हुजूम पूर्वी सिमाओं से उबल पवा बंगाल से अबादी को निकालने की तैयारियां शुरू हो गई मदरास और कलकत्ता से पूंजी पतियों ने भागना शुरू कर दिया फिर साथ और आठ अगस्त उनीस सौ ब्यालिस को अखिल भारतिय कांग्रेस कमिटी ने कुट इंडिया यानि अंग्रेजों भारत छोडों वाले प्रस्ताओं को बहस के बाद सुईकार किया अगस्त 9 की सुबह को बंबई और बाकी मुलक में कांग्रेसी नेताओं की गिरफतारिया होने लगी इतने सारे कांग्रेसी नेताओं की एक साथ गिरफतारी के बाद किसी के समझ में नहीं आया कि अब क्या किया जाए और फिर 1857 की लड़ाई के बाद पहली बार बेशुमार लोग अंग्रेजी राज के खिलाफ लड़ाई में जुटकर एक साथ हो गए हर खिर्की एवाम रोशन दाइन पर कागज चिपका दीजे और जैसे ही हवाई हमले का साइरन बज़े वो साइरन बज़ते ही हर गर की बत्तियां बुजा दीजे और इस तरह जमीन पर लेट जाए यह देखो पारस जापानी फॉस से लड़ने के लिए तैयारी कर रहा है यह इंग्रेज हमें तो आजादी देते नहीं पर हमें अपनी तरफ से लड़ने के लिए जबरदस्ती करते हैं और जब तक दूसरा साइरन ना बज़े इसी तरह लेटे रहिए और दूसरा साइरन बज़ चुका है अब खड़ हो जाईए और अपने आस पास देखे पई आग या बं तो नहीं है हलो रामनाशो कबर बस चला या रहा हूं बलिया से और देश की रक्षा तो ठीक ठाक है ना तुम साले बलियाटिक जब देखो तब बलियामी बैठ रहोगे तो देश की रक्षा का होना ही क्या है नमस्कार नमस्कार और बलियाटिक आज शाम सेंडरल हाल चल रहे हो ना क्यों अरे रवीठ हगूर की फर्स्ट डेथ एनवर्सरी है शाम पांच बजे हाँ साथ अगस्त बगर बाबु मोशाय मुझे दूसरी मीटिंग में जाना है यही पर कर दोस्तों करें इस आनो रहेगे मन्रीज सब्सक्रा सबीद आक है और अगी नहीं आहींगे अब एक गुरिल्ला नहीं बहें डाक्टर गहरूला हमा conosर् है घर्मार लावत मुद्प मुद्प जर्मनी नहीं थे डाक्टर गहरोला वियना गय थे आस्ट्रिया में डाक्टरी पढ़ने के लिए तुम भी सरकारी अफाउ में आगे लगते हो दोस्त गुरुजी नमस्ते गुरुजी डिपार्टमेंट में केवल हां यहां मैं तुम्हारा साथी हूं गांधी जी का सेवक शर काहे सौसो मकर बनाओ अरे अब भागो लंदन जाओ साहब अपने संग में अपने कुटे भी ले जाओ साहब अपने संग में अपने कुटे भी ले जाओ अरे अब भागो लंदन जाओ काहे सौसो मकर बनाओ अरे अब भागो लंदन जाओ अरे अब भागो लंदन जाओ नमस्ता बैठाव दोस्तों आज जिस समय यहां से हजारों मील दूर बंबई में कॉंग्रेस कमीटी की महा समीतिक अधिवेशन चल रहा होगा हम लोग यहां काशी में उसी काम को आगे बढ़ाने के लिए कठे हुए हैं और सिर्फ हम लोग ही नहीं बलकि पूरे देश में जगा जगा आप जैसे नौजवान औरतें, बुढ़े, बच्चे और हिंदू, मुसल्मान, सिख, इसाई सभी लोग मिल रहे हैं और सभाएं कर रहे हैं क्योंकि हर किसी को इंतजार है गांदी जी के नए अंदोलन का जिसकी रूप रेखा, खुद गांदी जी कल आठ अगस्त को बंबई में लाखों लोगों के सामने रखेंगे लेकिन गांदी जी का नए अंदोलन है क्या? गांदी जी ने खुद कहा है कि विक्तिगत सत्याग्रह की तरह से इस बार मैं मांगकर जेल जाने वाला नहीं हूँ ये संग्राम फर्क होगा तेज और तीव्र होगा अब हम कभी अंग्रेजों के सामने हाथ पहला कर भीक नहीं मागेंगे बल्कि अपना हक चीनेंगे उनसे इसलिए पिछले महीने इलाबाद में कॉंग्रेज की कारेकारी समिती की बैठक में जो प्रस्ताव पास हुआ है उसके लिए मैं चाहूंगा कि शर्मा जी जो उससर इलाबाद में मौझूद थे यहां सामने आएं और आप सब लोगों को उसके बारे में बताएं आज बंबे में जो कॉंग्रेस महा समिती का अधिवेशन हो रहा है उसका ड्राफ्ट रेजिलूशन कारी समिती ने इलाबाद में तयार किया था सर्स्टरफोर्ट क्रिप्स को भेज कर अंग्रेजों ने हमारे साथ एक और धोखा किया ताकि हम लोग आपसी लड़ाईوں में अपनी जाने कुर्बान करते रहें और फिर भी उनके गुलाम बने रहें कारी समिती का कहना है कि दो सामराजवादी ताकतों की लड़ाई के बीच में हिंदोस्तान को ना पीसें पिछले 22 वर्षु में जो हमने अहिंसात्मक शक्ति बटोरी है आज सही समय आ गया है उसे उपयोग में लाने का इसलिए कमेटी तमाम भारत वासियों से यह अनरोध करती है कि चाहे कोई भी संकट हो या कैसी भी मुसीबतें जेलनी पड़े वो अपना सहस न गवाएं और एक सच्चे सतंतरता सैनानी की तरह गान्दी जी के नेतर तुमें ढटे रहें पर उन्तु याद रहे इस पूरे आंदोलंद का एक मुख्यादार है अहिंसा ऐसा समय भी आ सकता है जब कॉंग्रेस कमेटीयां काम न कर सकें या फिर उनके आदेश जनता तक न पहुँच पाएं ऐसे हालात में आंदोलंद में भाग लेने वाले तमाम स्त्रीपुरिश सेंब अपने पत्प्रदर्शक होंगे और हर शक्स सेंब अपना नेता होगा इंकलाब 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 कारे कारी के विचारों के बाद मैं एक बात और जोड़ना चाहूंगा एक गश्टी चिठी हमें आंधर से मिली है जिससे ये स्पष्ट होता है कि हमें आगे चल कर क्या करना है उसमें लिखा है कि सरकारी सामान पुल तार वेल रेल के खिलाफ ये हिंसा नहीं है ये सब अहिंसात्मक असहयोग का ही एक हिस्सा है मगर सबसे ज़्यादा जरूरी जो चीज़ है वो इस पूरे आंधोलन को गाओं गाओं और जन जन तक पहुचाना है इसलिए मैं आप सब लोगों से अपील करता हूँ के हाँ बनारस में मोर्चा संभालने के लिए बहुत सारे लोग मौजूद है अगर हो सके तो आप में से कुछ लोग अपने शहर और अपने अपने गाओं में जाकर एक एक हिंदोस्तानी को गांधी जी के संग्राम का हिस्सा बनाएं इंगर जिन्दा बाद इंजिनिरिंग कोलेज से एक बहुत बड़ी मशीन फाजी ले जा रहे हैं सुना है जहरीले केमिकल बनाने वाली मशीन है इस साले प्रोफेसर फिलपाट की अगर ऐसी की तैसी नहीं की गई यह सारे इंजिनिरिंग को तो खाना बना देगा इस विद्याले की संपती छात्रों की है हम उसे युद्ध के दुरपयोग नहीं होने देंगे वो साले मशीन उठाएंगे हम फिलपाट को उठा लाएंगे मनोहर याद रखो किसी व्यक्त के इखलाफ हम हाथ नहीं उठा सकते चाहे वो अंग्रेज प्राफेसर ही क्यों नहीं हो अगर हमें रोकना है तो मिशीन को रोकना है सर वो ट्रक में ले जा रहे हैं हम ट्रक को घेर लेंगे पंचर कर देंगे हाँ हाँ पंचर कर देंगे चलो, जायो! रामानन जी सर्थ कौन था ये विद्यारती? इसका नाम है राज नारायन सा तो फिर जा रहे हो रामनन? हाँ बारस, मैं कल सबरे फिर जा रहा हूं कहाँ धनबाद? डाइनमाइट स्टिक लान? नाई, बलिया क्यों? कांदी जी की बात गांगवाम तक जो पहुंचानी है तुम भी चलो? कुछ लोगों को तो यहाँ उनिवर्सिटी के सही हो के लिए रहने दो ना चलो ठीक है कुछ दिनावर अंग्रेजों का सहयोग करके देख लो और कुलपती जी के कर्मयों का प्रियोग करके भी और एक नाई दिन तो बच्चू तुम्हें आना पड़ेगा हमारे रास्ते पर रास्ता ना पो अपना दामना में ना पूंगा ना पूंगा और तुम्हारा इंतजार भी करूंगा Mr Kennedy ये देखो, ये देखो,ी बम्बी से का अ-वात्मा गांदे घडबतार पापँजी को, नातानी का लें ले गए Гहे अंग्रेज ए आजी राज का कुंकार्म देखो महात्मा गांदी को गिरफतार करके वो हमें अपना गुलाम नहीं बना सकते गांदी जी ने कहा है हम आजाद है आज से और अभी से तो हम सब आजाद है हम सब आजाद है इंकलाब जी नाबाद जी नाबाद जी नाबाद जी नाबाद जनता में कॉंग्रस का असर देखकर अंग्रेजी प्रशासन एकदम सकते की हालत में आ गया था अख़वारों पर पाबंदी के अलावा कई जगहे तो स्थानी स्थर पर नेताओं को अगस्त 9 के बहुत पहले ही गिरफतार कर जेलों में डाल दिया गया था जिससे की लोग दिशाहीन हो जाएं बलिया के भी सारे कॉंग्रसी नेता जेल में थे जिन में खास थे राधा मोहन सिंग MLA और लोग प्रिय जन नेता चित्तो पांडे किस किस को ले गए कमेटी का जो जो सदस है था सब को राधा मोहन सिंग मेले को भी फिर से पकड़ ले गए यानि किसी को नहीं छोड़ रहा है नहीं अगर वो नेताओं को इसी तरीके से पकड़ते रहे तो अब अंग्रेज या अंदोलन दबा नहीं सकते पावु साहब आप इतनी चल्दी मजले ने रेडियो लगाया था तो पता चला कि गांदी जी गिरिफ्तार हो गए क्या गांदी जी गिरिफ्तार कर लिये गए अगर ऐसा है तो आज से इस शहर में पूरी हर्टार होगी है वो तब तक चलेगी जब तक ये अंग्रेज यहां से चले नहीं जाते अगर लोगों को ख़बर कैसे करोगे हैं हां लोगों तक ख़बर पहुचाना बहुत मुश्किल होगा जगा जगा गिरिफ्तार हो रही है गांदी टोपी में जिसे देखते हैं गिरिफ्तार कर ले जाते हैं लेकिन यह खबर तो आप तो लोगों तक पहुचानी है कपाँ दुपा, मंजूरी, सब बन सुनो, सुनो, सुनो वल्याती निवासियों सुनो मात्मा गांदी के गिरफतारी के खलाफ आख से वल्या हुन कौल सुबह 8 बजे ओकिन गंसे जिनूस निक लेगा याद रखिये कौल सुबह 8 बजे ये मात्मागान्दी कि रफ्तार कर लिए गए माजा गांदी किरक्तार कर लिए k twee, माजा गांदी कि अर्वा है ours spo plati आपन, ours spo plati , दिश्यभी आपन करको सूधार 6 var ओकिनगर से जुनोष भिलेगा माजा गांदी कि इंखना is aktivraland गोग वाई और भेनो अब इंकिलाब जिंदाबाद से काम चलने वाला नहीं है साथ तारीक को पंडित नहरू ने बंबई में अंग्रेज भारत छोड़ो का जो नारा दिया है आज से वही नारा हमारा भी है अंग्रेजो भारत छोड़ो यह हमारा देश है तुम चले जाओ यहां से अभी हम इस ट्रेशन के अंदर जाएंगे और अपने भारती भाईयों से कहेंगे कि रोक दो काम तुम भी कि रोक दो इन रेल गारियों को जो जंग का सामन पहुंचाती है और भाईयों भैनों आप पच्छी के उपर लेंट आखें रोक दो ट्रेंट दो जब बिवें परहूं भाईयों खुपऽवा थिसना एै जैँ अएल खर टिश कर दो बिएटभ चेश्डों से आधाधार भान हो चाहिए है। ही जहाए हुआए है। भाईयो भाईयो अभी हमने ट्रेंस को रहा हुआ। अगर अंग्रेजों ने भारत नहीं सोडा तों पूरे देश को रोक देंगे हमारा सौभाग गया कि बनारस से आउए ये नेता जी हमारे साथ है हम चाहेंगे कि गांधी जी के नए आंदोलन के बारे में हमें बताएं साथियो मैं बनारस से आ रहा हूँ वहाँ भी जनता में आप जैसा उत्सहा और आक्रोश मजूद आप लोगों तक ये खबर तो पहुंची गई होगी कि महात्मा गांधी को ग्रिफतार करके किसी अंजान जगा भेज़ दिया गया है ये अंग्रेज चाहते हैं कि हमारे नेताओं का संबंध जनता से करचाए लेकिन ये अंग्रेज ये नहीं जानते कि गांधी जी ने कहा है कि ये उनकी अंतिम लडाई है और इस जन्द आंदोलन में हर आदमी खुद अपना नेता होगा साथियो गांधी जी ने इस अंतिम यूद्ध के लिए हमें सिर्फ एक मंत्र दिया है गुलाम रहकर जीने के काबिल नहीं हम गांधी जी ने कहा है करो या मरो लेकिन एक बात हमें ध्यान रखनी है साथियो वो है अहिंसा करो या मरो कहा है गांधी जी ने करो या मारो नहीं कहा है इसलिए हम आहुती देंगे अपनी पर किसी की जान नहीं लेंगे चोट नहीं पहुंचाएंगे किसी को भी पर हम करे क्या गांधी जी ने कहा है कि आज से हम अपने आपको आजाद मान लें अंग्रेजों की खुरामी मानने से इंकार कर दो मतलब ये कि हम आज सहयोग करें सरकार से सरकार की संसाओं से सरकार के पिठुओं से भाईयो हमने बनिया में पूरी हर्ताल का नारा दिया है अगर अंग्रेजों ने भारत नहीं छोड़ा तो आज से वाजार दुकाने दबतर सब बंद रहेंगे अब चाहें अंग्रेजी सरकार हमें जेलों में ठूच दे या हमारा सिर काट दे मात्मक काने इक दे आथियो, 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 आथियो Sir, we don't want to harm you sir, कोई आपको छूएगा भी नहीं आपको पुलिस बुलाने की कोई जरूरत नहीं हम गांदी जी के सिपाहिये हैं और अहिंसा हमारा धर्म है हमारी आफसे पैरतना है sir सिर्फ दो मिनिट के लिए गांदी तोपी हमारे के आथियो, पीछे पीछेड़ी, पीछेड़ीए साथियो हम गांदीजी के सिपाही हैं मर जाएंगे लेकिन हाथ नहीं उठाएंगे देखे कितनी गोलियां हैं अंग्रेजों के पास एंडूस्तान के पास सीनों की कमी नहीं अंग्रेजों भारत छोड़ो महात्मा का दीकी जए भारत छोड़ो आथमा का दीकी जए महात्मा का दीकी जए भैट चाहिए शाथियो बैठ आईए, बैठ ये, साथियो, वो बेकार डर रहे हैं हमसे, हम उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, हालांकि गोलियां चला कर उन्होंने हमारा अपमान किया है, और अब उन्हें गांधी टोपी पहन कर हमारा साथ देना होगा, हम जाने नहीं देंगे उन्हे, बैठ रहेंगे घंटो, नेच रहेंगे, गाएंगे, भजाएंगे, लेकिन उन्हें जाने नहीं देंगे, आसाथियो, अरे सुन्दर सुभूमी मैया, भारत के देशवासे, मुहे प्रान बसे ही खोहर बटो हिया, प्रान बसे ही खोहर बटो हिया, एक द्वार घेरे रामाहिम कोत वालवासे, तिन द्वार सिंदु गहरावे रे बटो हिया, जाहू जाहू भईया रे बटो हि हिंद देखके आओ, जाहू जाहू भईया रे बटो हि हिंद देखके आओ, जैवा का हुक कोहल बोले रे बटो हिया, गंगारे जमुनवा के जर जर पनिया से, सर जु जमक लहरावे रे बटो हिया, आए भी देशी दूर देशे से घर हमरे घुसिया आए, अब लत आयन जावे रे कैसन बटो हिया। महापमगांदेखेजाए महापमगांदेखेजाए मिस्टर ओवेस सर, एडियम से मैं तहसील की रिपोर्ट ले चुका हूँ अब आपकी रिपोर्ट क्या कहती है बल्याज शेहर के बारे में सर, हमारे इंफॉर्मर का कहना है कि लोगों में जोश और गुसा तो बहुत है लेकिन किसी को नहीं मालूम कि क्या करना है अच्छा ही हुआ सर, हमने चित्तो पांड़े के पहले ही गिरफदार कर लिया हाँ, कांग्रस कमेटी के सदर को तो भगवान मानते हैं ये लोग औहदे से जादा इनकी ज़वान खतरना के सर ऐसा बोलते हैं कि सुनकर एक बार तो हमारे भी दिमाग फिर जाए ये हरताल आपकी समझ में और कितने दिन चलेगी सर मैंने अपने आदमी भेज कर कुछ दुकाने खुलवाने की कोशिश की थी एक दो बनिये भी अगर दुकान खोल दें तो दूसरे खुद बखुद घाटा बरदाश्ट करने को तयार नहीं होगे नतीजा क्या हुआ सर अभी तब तो धंकाने पर भी कोई दुकान खोलने पर राजी नहीं हुआ है चीक है करने दोर तालो ने हमारा का भी गड़ता है दो चार दिनों के बाद जब लोग भूखे मरेंगे तब खुद बखुद खुलवाएंगे बाजार अब हम लोग डिसपर्स होते हैं आज रात सेकेर्ट्यो स्टेट लॉड एमरी का एक स्पेशल ब्रोड कास्टर रेडियो पर आज सेज़ेस्ट्यू आल तुन इन तो इट ओके सर्स्टेफल क्रिप्स के द्वारा भेज़ेगे प्रस्टाव को ठुकरा दिये जाने से बिटेन को बहुत निराशा हुई है कॉंग्रेस पर से जनता का अथबार उठ गया है और जनता पर प्रभाव डालने के लिए मिस्टर गांधी ने सरकार के खिलाफ खुली कारवाई करने का नारा दिया है और यहीं उनके नए आंदोलन का सार है जूटा साला इस आंदोलन के तहट कारखानों, व्यापार, दफ्तरों, कोर्ट अदालत वगएरा में हर्ताल करना और सैनिक भरती के अड़ों का बहिशकार करना और घहराव करना शामिल है इसके अलावा टेलीग्राफ और टेलीफोन के तार काटना, रेल और पठनियों को नुकसान पहुंचाना, सडकों और नहरों को तोड़ना बगएरा भी सांदोलन में शामिल किया गया था सरकार ने मिस्टर गांधी को जनता से अलब कर दिया है, जिससे वो तोड़ फोड़ और विसोटों से, जिसे वो पूरे देश में फैलाना चाहते थे, भारत को बचाया जा सके अब हमें राह मिल गई है, महादेव देशाई ने ये लिखा भी था, कि सामान अस्वाव की तोड़ फोड़ करना कोई हिंसा नहीं है अब आहिश कर देंगे सरकार को, अब एक दिन और नहीं चलने देंगे सरकार अब समझ में आया है कि क्या करना है सरकार का अब समझ में आया है महात्मा गांदी के मंत्र का मतलब करेंगे या मरेंगे, इस संदेश को गौँगाँ पहुंचाएंगे और एक-एक सरकारी इमारत पर तरंग फार आएंगे, चलो चाहे जान भले ही जाए उखार फैंको इन पच्छियों को चलो चलो भाईयो चलो पाई बैटा हो नेकाजन ये सब जनता का काम है हमारा काम है हम अब ही बताते हैं कैसे तोरते हैं इन पच्छियों को चलो पुलीस जो आगे तो फिर जोलने हैं उठाके ससुरी को दोडों को दूर उपताना वर कुवा में फ्यक्ट दो अचा ठीक है भी जाए विश्वति रंगा प्यारा जंडा उचा रहे हमारा आओ प्यारे वीरो आओ आओ प्यारे वीरो आओ चाहे जान भले ही जाए शान ना इसकी जाने पाए साथियो साथियो अंग्रेजों की चूड़ती वेवस्था को बस आखरी धक्के की ज़रूरत है इसलिए आगे आओ और कार दो इंतारों को जिससे हमें गुलामी में बांधने वाली जंजीर बनी है आओ भाईयो अरे का हुआ हुए जटका मारता बाबू अब पता हो कैसे करी अरे अग्याद बाबा से कहो के हाती दे दे एक जटका में उखार भेंगेगा खबतार खंबा सब बाबा क्या अपना हाती दे सकते हैं जारा देर के लिए अलग निरंजन बालक मैं तो एक छोटा बाबा हूँ बड़ा बाबा वो है गांधी बाबा उसके कहने पर हाती तो क्या जो चाहे ले जाओ अलग निरंजन वो सारे देश में अलग जगा रहा है हम भी आज से उसके लेचाहे हो गए। तोरो इसकंबे को लेचाहे आओ तोरो इसकंबे को लिएखे लाग निरंजन ढो तोरो इसकंबे को टरो इसकंबे को फखब खनाखक रालकह निरंज ओ स्गाटια निरंजन जाद मातमा का बालtsåfolgं निटिकी खनस णोर'? अग्यानी जज, खर संपती जलाने वाला, जहर या सस्त से मारने वाला, धन, स्री, भूमी का हरंग करने वाला, ये छे आत ताई हैं, इनका सरो नाश होना ही उचित है बालक, अंग्रेज़ों ने हमारी जमीन मान सन्मान सब कुछ चीन लिया, आज तू भी इन अंग्रेज़ों के खिलाफ, अमारी और से फैसला सुना दे, और हमारे साथ नारे लगा ले, बोल बालक, तू भी हमारे साथ बोल, गांधी बाबा की, जै, गांधी बाबा की, जै, अ हात्मा गानले की जै अरे ये भाई तो चले गए चलो बेहनो आज इसका चैरी पर भी तेरंगा फेराते हैं आज हात्मा गानले की जै लोड एमरी और सर सीपी रामस्वामी अईयर की रेडियो तक्रीरों के बाद तो सरकार की अहालत सुधरने के बजाए और जादा बेकाबू हो गई है सर औरतें, मर्द, बच्चे, बुढ़े हजारों की तादाद में सड़कों पर निकलाया हैं और बल्वे पर आमाता हैं लेकिन हमने भी उन्हें सकती से दबाने में कोई कसर नहीं रखी है एक जगे तो हमारी फोर्स ने बच्चों के जुनूस पर घोड़े तक छोड़ दिये लेकिन लोग हैं की पागल हो रहे हैं मुझे नहीं लगता है कि आप से और आपके महकमे से कुछ होने वाला है बांस दीह में लोगों ने पुलिस को गिरफ्तार करके रखा हुआ है और सर एक के बाद एक डागगर फूग दिये जा रहे है ठानों तक पर कॉंग्रेस का जंडा फहरा जा रहा है और सर बिन्यारा रोड स्टेशन से स्टेशन मास्री ने खबर बेजी है कि 339 अब ट्रेन का एंजिन अब काम करने की हालत में नहीं है और स्टेशन जल चुका है वो अलग I think we must call for reinforcement sir How? How do we do that? कल से हम सारी दुनिया से कट गए हैं फिर भी आखरी कम्यूनिकेशन से मैंने बनारस कमिशनरी को यहां की बिगरती हालत की खबर दे दी थी सुना है बेरिया के थानेदार काजिम हुसेन ने खुद कांग्रेस के जंडे को चुम कर थाने पर लगाने की इजादत दे दी है बलवाईयों को मुझे लगता है ऐसे लोगों को फौरण मुध्तिल कर देना चाहिए काजिम हुसेन मेरा पुराना आदमी है सर इतनी आसानी से जुकने वाला नहीं वो जरूर फस गया होगा बेचारा पना ऐसा सबक सिखाता होने कि वो भी याद रखते सर बहुत से थाने हमारे हाथ से निकल चुके है रसडाज, सिकंदर पूर, हल्दर पूर वगारा वगारा मुझे लगता है कि पुलिस कारवाई ही से नहीं बादचीत से काम निकलेगा बादचीत किस से? चित्तो पांडे से, रादा मुहन से और दूसरे कांगरसी नेताओं से मगर वो सब तो जेल में हैं तो हम उन्हें छोड़ दें छोड़ दें? इंपासिबल तो फिर हमें खुद जेल जारकर उनसे बात करनी पड़ेगी वो सभी आहिंसा के पैरोकार बनते हैं हम उनसे कहें कि वो जन्ता के नाम शान्ती की आपील जारी करें ठीक है हम आपके सुझाव पर विचार करेंगे पर फिर भी मैं चाहता हूँ कि आप खुद कार से बनारस पहुँचने की कोशिश करें हमें एडिशनल फोर्स की जरूरत है I don't want to take any risk सर अभी अभी एक ट्रेंड बनारस से आई है जिसमें सब तर्फ जंडे लगे हुएं और लिखा था आजार ट्रेंड बनारस इन्वेसिटी के लर्गे आई हैं उनका केंपस खाली करवा लिया गया है और लोग मतलब और मसीबत सर मैं फोरण चला जाता हूँ ऐसा नहों के सड़का रास्ता भी बंद हो जाए दूसरी ख़बर यह है कि पूरे एक हफ्ते के बाद कांग्रेस कमेरेटी के कहने पर गुदरी बाजार खोड़ा जाएगा अगर कल बाजार खुलेगा तो गोली भी चलेगी मिस्टर रामलगन सिंग मेरी सला है कि आप बनारस जाते हुए खादी के कपड़े पहनने और कार पर कॉंग्रस का जंडा लगा ले I see no other way I don't want to take any unnecessary risk I don't want to take a look I don't want to take a look रामनान तुमें मिलकर बड़ा कुछ होगा बहुत दिनों से इसी घर में जार रामनंध है नहीं, वो घर में नहीं है मैं पारस हूँ पारस? क्यों? यहां देखकर अचरज हो रहा है तुमें? कभी कभी अपनी कही बात पर भी अचरज हो जाया करता है आओ अंदर आओ यहां रख दू यहां रख दू? यहां यहीं रख दू आओ बेठो और पारस, बी एच यू के क्या हाल है? बुरे हैं क्यों क्या हुआ? सोचा था सहयोग करेंगे, पढ़ेंगे पर वही वाली बात सहयोगी असहयोगी में हो गई रार अब सहयोगी लोग बैठे, खुजलाए का पार मर हुआ क्या? मिलिटरी भेज दी उन्होंने छात्रों को पीट-पीट कर यूनिवर्सिटी से निकालने के लिए वो भी इंडियन आर्मी नहीं अंग्रेजी आर्मी नहीं अस्ट्रेलियन आर्मी भेज दी उस हेलिट के बच्चे ने कह रहा था कि बी एच्यू को गैरेसन में बदल लेगा चलो अच्छा हुआ उनने तुम्हें भी आजाद ट्रेन का पेसेंजर बना ही दिया पर पार्स तुम्हारा यहां क्या से आना हुआ सोचा था तुम्हारा काम भी देख लूँ अच्छा तुम्हेरा एक काम करोगे कई बंबं तो नहीं ले जाना है ने ने बंबं नहीं बस एक ये खट लेके जाना है ये बेरिया दरसल कर वाँ हजारों लोग ठाने का घ्यराव करके उस पर जंडा लगाने जा रहे हैं पर मुझे किसी ने बताया था कि जंडा लग चुका है हाँ लगा था जंडा जंडा लगा था थानेदार ने पहले उसे चूमा और लग जाने दिया थाने पर पर जैसे ही लोग उसे अपना भाई समझ कर घर गए उसने जंडा जला डाला और अपने साथियों को ले अथियारो लैस बैठ गया वापिस थोके बास पर जनता का भी प्रण है कि वो जंडा लगाएंगे चाहे इसके लिए गोली ही क्यों ना खानी पड़े ठीक है तुम कहते हो तो मैं बैरिया चला जाओंगा और तुम मुझे कल यहां बाजार खुलवाने है पूरे एक हफते के बाद और पर्सू हो सका तो कलेक्टरी पर कबसा फिर मिलेंगे कब भेर सारी बाते करनी है जिन्दा रहे तो पर्सू सुबह आव नमस्कार पाने जी बंदे मात्रम अलो सार बंदे मात्रम मात्रम सरकार ने ये तै किया है कि law and order की बिगड़ती हुई situation को देखते हुए हमें कोई समझोते का रास्ता निखालना होगा कौन सी सरकार ने शर्चल ने के भाई सराय ने नहीं हम लोगों ने ये तै किया है कि हम आप से और कॉंग्रस से मिलकर एक ऐसी पंचायत बनाएं और लोगों से अपील करें के उकावत सुनी है न साहिब के जिंदगी भर खून चूसने वाला चीलर जोन दिन आदमी के हाथ आ गया तो बोला के चलो समझोता ही कर ले नहीं पांडे जी ऐसा नहीं है तो फिर कैसा है हरे हम तो ठेरे देहाती गमार इन अफसरन से आप अई बात करो अमेले साहिब साफ साफ कहिए आप क्या कहना चाहते रादा महुन जी अगर आप इस बिगड़ती हालत को सुधारने के लिए हमें सहोग दें तो आप लोगों के रिहाई हो सकती है तो आप हमारे रिहाई की किमते अदा करना चाहते हैं हरे जब हमारे विचारी बिग गया हमारा जमीरे बिग गया तो फिर आजादी लेकर क्या करेंगे हम छुका कि सर को करेंगे कभी सलाम नहीं किसी के आका रही हैं तो हम गुलाम नहीं छोड़ना चाहते हैं आप हमें तो छोड़ दीजिए, लेकिन क्या करेंगे हम बाहर जाकर यह हमारा मामला है, सशर्थ रिहाई हमें मन्जूर नहीं है मैं आपके भले के लिए हाँ आया था, अगर आप सोचने समझने के लिए तैयार नहीं हैं तो मैं क्या कर सकता हूँ मगर आप याद रखिये के पूरा बलिया जल रहा है खुदे ही याद लगा कि खुदे ही चिड़ ला रहे हैं कि जल रहा है, जल रहा है, मार डाला आज तो बलिया जल रहा है कलेक्टर साहिब, कल इंग्लेंड जलेगा, लंदने जलेगा, और हो सकता है तब आप हमारी स्थिती में हो और हम आपकी स्थिती में उसे रोटी छीन कर कहते हो करो न चोरी, सब भे कहाने वालो अपने चलेगी ये बरजोरी वो दिन इस जन्द में तो आने वाला नहीं है पाले जी रामन, अरे पारस तुम इतनी रात गए? तुम ठीक तो हो, हां क्यों? अरे परिशांद हो तुम लग रहे हो? मैंने सुना था कि तुम्हें गोली लगी भी अरे पारस, क्या हो तुम्हें? बठो, बठो, देखो, अगर गोली लग भी जाती तो क्या होता? कल बाजार में पुलिस वैंड से पुलिस ने अंधा धुंद गोलियां चलाई, नौ लोग मार दिये बल्या की सडकों पर, मैं भी उन में से एक हो सकता था, मगर बच गया, य क्या, क्या भी ने हमला कर दिया थाने पर? नहीं, नियाती भीर बस नारही लगा रही थी, बस एक एक करके जंडा लेकर आगे बढ़ रहे थे, और उपर छट से थानेदार ने उन लोगों को गोलियों से मार डाला, बीस से ज्यादा लाशे पड़ी थी, मगर खुद की आउ आसपास के गाउं से बीसो हजार लोग एकठा हो गए थे, गोलियों की आवास सुनकर, दो पहर दो बज़े तक तो गोलिया चल रही थी, और लोग मर रहे थे, शांके आंट बज़े, जब लोगों का सबर तूटने को था, तब खुद गोलियों से खायल सुदर्शन सिंग ने बोला की कसा में उन लोगों को जिन होने हिंसा की, कांधी बाबा की कसम, वाह, कांधी जी वाह, चोटे बच्चों को में नी छोड़ा, जिसने जंडा उठाया, सुसी को ही मार डाला, कितने और लोग मार दिया आपके काजिम हुसेन ने, उननी सर, ये तो आप कह रहे हैं, और घायल, यही करीब सौ के आसपास होंगे, मगर थाना बचा, जी नी सर, उस पर भी छंडा लगा दिया उन्होंने आखिर में, बलिया में नो, बेरिया में उननिस, पता नहीं और कित कितने वालों की फारिष्ट है, ये सर, कौशल किशोर सिंग, उमर 22 साल, भी मदीर 22 साल, राम प्रसाद उपादिया 26, राम नगीना सोनार 18, शिवराम तिवारी 20, निर्वे कुमार 16, पस केजिए, मिस्टर ककर, आपके बांसटी का क्या हाल है, सर, तहसिल पर पुरा कबजा कर दिया है लोगों ने, और वहाँ भी जंडा लगा दिया है, मैंने अपनी पिस्टोल निकाली, तो उन्होंने मेरी गाड़ी फूंक दी, मुझे आपकी मोटर की नहीं, सरकारी माल की फिक्र है, त परकारी नौकरों को चार मेने की तनखा भी दे दी, और बोल दिया, छुटी मनाए, अब अंग्रेजों की हुकुमत गई, सर, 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 चाहो तरफ से गलिया गिरता जा रहा है, हजारों लाखों लोग अपने गाव छोचोड़ के इस तरफ चले आ रहे हैं कि गलिया कलेक्ट और जो बीच जाने दे सकते हैं, वो दूसरों भी दे सकते हैं और प्राब्लम ये है कि वो गोलियां पीट पर नहीं, सीनों पर जहल रहे हैं मिस्टर ककड, आपके पास ट्रेजरी में कितने रुपए हैं? करिब नौ लाख रुपए कैश और पचास साथ हदार रुपए के स्टाम पेपर सब जला दीजे फॉरण जी, जी हां, मैं नहीं चाहता कि ये रुपएा क्रांतिकारियों के हाथ लगे और जलाने के पहले सब नोटों के नंबर नोट कर लिजे ठीजिए सर, नौ लाख रुपए कैश जलाएंगे सर तो और क्या करूँ आप लोगों मैं बांट तूँ? आप लोग जाने की तैयारी कीजे कहां जाना है सर वी हब दिसरेंडर क्या? सर वालाद नो अधर वे आज से बलिया की हकूमत खथ अर सर बीकन जाने लाख बंदूग दगिल धन नन, दनन गुलीड और इली सन सनन वाला वालम ते गातब बज उटिल वहां खनन मापारदी! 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 अब आभी हालात को संभालिए बलिया मेरे काबू के बाहर जेल के फाटक आपके लिए खुलें क्या हम भी अब अजाद हैं नहीं हम सब खूनी चोर उचक्य और बद्राम लोग हैं हम इन लोगों के साथ बहार जाकर गांदी बाबा का नाम नहीं डूएंगे जेल के फाटक खुलाएं हैं गांदी बाबा के सेल को ले तो आज यहीं लोग बाहर जाएंगे इतनी जल्दी क्यों करते हो मेरे भाई अंग्रेज सरकार उठ रही है जब हमारा राज आएगा तो हमें नयाय मिलेगा ठीक है बाबो हो इसको तो अपनी सरकार में पुलिस से कहना बिला वजा गरीबों को जरायम पेशा देना बेकार बंद कर दें ऐसे ही होगा मेरे भाई अच्छा बाबा बहुत अच्छा समय बीता आप लोगों के साथ अब बहर जाना है बहुत काम समहलना है जैड बहुत गांडी की जैड इंक्राव जिन्दा पाउ इंकलोब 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 बलिया ने बारहे दिनों के भीतर अहिंसात्मक जनक्रांती द्वारा अंग्रेज हुकूमत का खात्मक कर दिया 22 अगस्त को सडक रेल और नावों से अंग्रेज फोजें बलिया में दाखिल हुई अंग्रेज फोजों ने पूरे बलिया में कोहरा मचाया सैकड़ों लोग मारे गए बेतों से गोलियों से पेड़ों से लटका कर बीसी ओ गाउं फूग दिये गए पूरे जिले से तकरीबन 30 लाख रुपया जर्माना वसूल किया गया और आखिर में ब्रिटिश पार्लियमेंट में लॉर्ड हैलिट का संदेश पहुँचा बलिया हैस बिन कॉंकर्ड बलिया की तरह बहुत से देहाती और शहरी अलाकों में हकूमत की पकर खत्म हो गई और उन जगहों को दुबारा फटे करने में कई कई दिन और बास जगह कई हफ़ते लग गए इसी भीर की तादाज कितनी बड़ी क्यों न हो वो हथियार बंद फौज के खिलाफ नहीं टिक सकती वो उसी सूरत में मुम्किन है कि फौज अपनी वफादारी पलट कर भीर के साथ हो जाए मगर उनीस सौ बे आलिस के हुजूमों ने ने पूरी तरह तयारी की थी नहीं मुकाबले का सही वक्त तै किया था वो मुकाबला अचानक उनके सर पर आ गया उनका फौरी प्रती रोट कितना ही गलत और बेराह क्यों न हो उन्होंने हिंदुस्तान की आजादी के लिए अपना प्रेम और विदेशी शाहसकों के खिलाफ अपनी नफरत का खुला इज़ार किया युलुफ प्रेम युलुफ प्रुम फ्रुफ झाल करेंगे या मरेंगे, नहीं कि पिस्ते राएंगे, नहीं कि पिस्ते राएंगे। हिरण्यगरबात समवर्तताग्रेव, भूतस्य जातप पतिले का आसीत, सदाधार पृतिवेंध्या मुतेमां, कस्मय देवा यह विशा विदेम वह था हिरण्यगरबश्रिष्टी से पहले विद्यमां, वही तो सारे भूत जात का स्वामी महान, जो है अस्दित्वमान धर्ती आसमान दारण कर, ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हविदेकर जिसके बल पर दे जो मैं है अंबर, पृत्वी हरी बरी सापित सिर, स्वर्ग और सूरज भी सिर, ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हविदेकर गर्ब में अपने अगनी दारण कर पैदा कर, व्यापा था जल इदर उदर नीचे उपर जगा जो देवों का एक मेव प्राण बन कर, ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हविदेकर स्रिष्टि निर्माता स्वर्ग रचेता पूर्वज रक्षा कर, सद्य दर्म पालक अतुल जलनियामक रक्षा कर पैरी हैं दिशाए बाहु जैसी उसकी सब में सब पर, ऐसे ही देवता की उपास ना करें हम हविदेकर ऐसे ही देवता की उपास ना करें हम हविदेकर